नमस्कार मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम पढ़ रहे हैं यूथ कॉम्पीटिशन टाइम्स की इकाई तीन, जिसके अंतर्गत भक्तिकाल चल रहा है। भक्तिकाल में हमने राम काव्य तक पढ़ लिया है। पाँच सौ छप्पन प्रश्न हम पढ़ चुके हैं भक्तिकाल इकाई तीन के। भक्तिकाल से पहले हमने हिंदी साहित्य का इतिहास इकाई एक और इकाई दो आदिकाल पढ़ चुके हैं। आपको कैसा लग रहा है आप ये भी बताइएगा। अगर कोई कमी हो रही है, कोई फीडबैक आपको देना है तो वो भी आप बता सकते हैं। बिना समय व्यर्थ गवाए हम आगे पढ़ाई प्रारंभ करते हैं। कृष्ण काव्य पढ़ना प्रारंभ करते हैं। सुदामा चरित किसकी रचना है? सुदामा चरित नरोत्तम दास की रचना है। यह ब्रजभाषा में रचित खंड काव्य है। सुदामा चरित के संबंध में शुक्ल जी ने कहा है, यद्यपि एक छोटा है, यद्यपि यह छोटा है पर इनकी रचना बहुत ही सरस और हृदय ग्राहणी है और कवि के भावुकता का परिचय देती है। भाषा भी बहुत परिमार्जित और व्यवस्थित है। नरोत्तम दास जी द्वारा रचित अन्य ग्रंथ हैं ध्रुव चरित, नाम संकीर्तन और विचारमाला। सुदामा चरित जो है नंददास ने भी लिखी है। तो नंददास और नरोत्तम दास दोनों रचनाओं के उत्तर हो सकते हैं। यहाँ उन्होंने सी माना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अष्टछाप के कवि नहीं है। अष्टछाप के कवि कौन से नहीं है? नंददास, कुंभन दास, सूरदास तो हैं ही, लेकिन रैदास नहीं है। रैदास भक्तिकाल के अंतर्गत ज्ञानाश्रयी शाखा के संत कवि हैं, इसलिए उत्तर होगा रैदास। गोस्वामी विट्ठलनाथ ने पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में चार वल्लभाचार्य और चार अपने शिष्यों को मिलाकर अष्टछाप की स्थापना की थी। वल्लभाचार्य के कुल चौरासी तथा विट्ठलनाथ के दो सौ बावन शिष्य थे। वल्लभाचार्य के कुल चौरासी और विट्ठलनाथ के दो सौ बावन शिष्य थे। अष्टछाप के प्रमुख कवि निम्नलिखित हैं, ये हम याद रखेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये पूरी पंक्तियाँ हमें याद रखनी है। अष्टछाप के कवि हैं कुंभन, सूर, परमानंद, कृष्ण, गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, चतुर्भुज दास और नंददास। कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास, गोस्वामी, गोविंद स्वामी, छीत स्वामी और चतुर्भुज दास, नंददास। इनमें से चार वल्लभाचार्य के हैं और चार विट्ठलनाथ के। तो वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ थे और वल्लभाचार्य के चौरासी शिष्य थे। चौरासी शिष्य के आधार पर उन्होंने बल जो विट्ठलनाथ ने लिखी है, कौन सी लिखी है? चौरासी वैष्णवन की वार्ता। और विट्ठलनाथ के स्वयं दो सौ बावन शिष्य थे तो उनके आधार पर दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता भी इन्होंने लिखी है। कुंभनदास प्रथम अष्टचाप कवि थे, वे जाति के क्षत्रिय थे। विट्ठलनाथ ने सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज़ कहा है। विट्ठलनाथ ने सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज़ कहा था। परमानंद ने परमानंद सागर, दान लीला, ध्रुवचरित जैसे ग्रंथों की रचना की। नंददास को जड़िया कहा जाता है और कवि बढ़िया नंददास जड़िया, ऐसा कहा जाता है उनके बारे में। अगला प्रश्न है, स्वामी हरिदास द्वारा प्रवर्तित संप्रदाय है। स्वामी हरिदास द्वारा कौन सा संप्रदाय प्रवर्तित है, कौन सा हमें याद है? सखी संप्रदाय। स्वामी हरिदास ने वृंदावन में निम्बार्क मत के अंतर्गत सखी संप्रदाय या तटी सम, तटी संप्रदाय की स्थापना की। स्वामी हरिदास अकबर के दरबारी कवि तानसेन के शिष्य थे। सखी संप्रदाय में निकुंज बिहारी भगवान श्री कृष्ण को सर्वोपरि माना गया है। स्वामी हरिदास के दो ग्रंथ प्राप्त हुए हैं, सिद्धांत के पद और केलीमाला। जगन्नाथ स्वामी, बिहारिन दास, विट्ठल विपुल नागरीदास सखी संप्रदाय के प्रमुख कवि हैं। राधा वल्लभ संप्रदाय की स्थापना पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में आचार्य हित हरिवंश ने वृंदावन में की। राधा वल्लभ संप्रदाय की स्थापना आचार्य हित हरिवंश ने पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में की थी। सनकादि या निम्बार्काचार्य, निम्बार्क संप्रदाय के प्रवर्तन निम्बार्काचार्य ने किया था। इनका मूल नाम नियमानंद था। ये बहुत अच्छी पंक्ति है, इसको याद करिएगा। इनका मूल नाम क्या था? नियमानंद। सखी संप्रदाय में निकुंज बिहारी भगवान श्री कृष्ण को सर्वोपरि माना जाता है, ये भी याद रखना है। अगला प्रश्न है, अष्टछाप से संबंधित संबंध इनमें से किस काव्यधारा से है? अष्टछाप का संबंध इनमें से किस काव्यधारा से है? सभी को पता है, कृष्ण काव्यधारा से है। गोस्वामी विट्ठलनाथ ने सन पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में चार वल्लभाचार्य और चार अपने शिष्यों को मिलाकर अष्टछाप की स्थापना की थी। अष्टछाप कवियों के नाम निम्नलिखित हैं: कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास, गोस्वामी गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, चतुर्भुज दास और नंददास। कुंभन दास प्रथम अष्टछाप कवि थे, वे जाति क्षत्रिय थे। भक्तिकाल की दो प्रमुख काव्यधाराएँ हैं, निर्गुण भक्ति धारा और सगुण भक्ति काव्यधारा। निर्गुण भक्ति काव्यधारा के अंतर्गत ज्ञानाश्री काव्य शाखा, संत काव्यधारा एवं प्रेमाश्री काव्य शाखा के स्थान पर प्राप्त हुआ स्थान प्राप्त हुआ है। सगुण काव्यधारा के अंतर्गत राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा नामक दो धाराएँ प्रभावित हुई हैं।
रासो काव्य धारा आदिकाल से संबंधित है। ये चार धाराएँ उन्होंने दी हैं, सूफी, राम, रासो, कृष्ण, तो इसके आधार पर इसका विवरण भी उन्होंने दिया है। इनमें से अकबर दरबार के नौरत्न में शामिल कवि कौन से थे? हमें पता है रहीम दास थे, रहीम खान थे, रहीम दास भी कहते हैं। अब्दुल रहीम खान खाना इनका पूरा नाम था। दोहावली, नगर शोभा, श्रृंगार सोरठा, मदनाष्टक रहीम दास की प्रमुख रचनाएँ हैं। बरवै नायिका भेद जो है रहीम दास द्वारा अवधी भाषा में लिखा गया प्रथम रीति निरूपक ग्रंथ है। ये बहुत महत्वपूर्ण है। रीति निरूपक ग्रंथ कौन सा है? बरवै नायिका भेद। अब अकबर ने अपनी सत्ता के सुदृढ़ीकरण हेतु नौ विद्वानों की नियुक्ति की, जिन्हें कालांतर में अकबर के नौ रत्न के नाम से भी जाना गया। अकबर के नवरत्नों में शामिल प्रमुख विद्वान हैं अबुल फजल, फैजी, तानसेन, बीरबल, राजा टोडरमल, राजा मानसिंह, राजा अब्दुल रहीम खान खाना, हकीम हुकाम, मुल्ला दो प्याजा, रसखान और कुंभन दास कृष्ण भक्त कवि तथा तुलसीदास राम भक्त कवि थे। अगला प्रश्न है, अष्टछाप के कवियों में किनमें पिता पुत्र का संबंध था? अष्टछाप के कवियों में किनमें पिता पुत्र का संबंध था? उत्तर है कुंभन दास और चतुर्भुज दास। कुंभन दास अष्टछाप के कवियों कुंभन दास चतुर्भुज दास में पिता पुत्र का संबंध था। अष्टछाप की स्थापना वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ ने की। विट्ठलनाथ ने इसकी स्थापना की थी। कौन से सन में की थी? अभी हमने पढ़ा है दो बार पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में की इनकी रचना, इनकी स्थापना की गई। इसमें चार वल्लभाचार्य के शिष्य थे, जिसमें कुंभन, सूरदास, परमानंद दास और कृष्णदास। विट्ठलनाथ के शिष्य इनमें से कौन से थे? वल्लभाचार्य के चार कौन से थे? कुंभन, सूर, परमानंद और कृष्णदास। और विट्ठलनाथ के चार कौन से थे? गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, चतुर्भुज दास और नंददास। सूरसागर में वर्णित राधा कृष्ण की लीलाओं की अनुरूपता है भागवत के द्वादश स्कंद से। भागवत के द्वादश स्कंद से। सूरदास में, सूरसागर में वर्णित राधा कृष्ण की लीलाओं की अनुरूपता भागवत के द्वादश स्कंद से है। सूरसागर ब्रजभाषा में महाकवि सूरदास कृत कीर्तन पदों का सुंदर संकलन है। सूरसागर के दो रूप मिलते हैं, संग्रहात्मक और संस्कृत भागवत के अनुसार द्वादश स्कंधात्मक। सूरसागर को विभिन्न विद्वानों ने सर्वसंपत्ति से सर्वसम्मति से गेय मुक्तक काव्य कहा है। सूरसागर को विद्वानों ने सर्वसम्मति से गेय मुक्तक काव्य कहा है। सूरदास द्वारा रचित 25 ग्रंथ बताए जाते हैं, जिसमें तीन ही उपलब्ध हैं, जिसमें इनके नाम हैं सूरसागर, सूरसरावली और साहित्य लहरी।
नंददास के व्यक्तित्व एवं कृतित्व के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है नंददास के व्यक्तित्व के संबंध में? पहला है, गोविंद, वे गोस्वामी विट्ठलनाथ के शिष्य थे, ये सही है। अष्टछाप के कवियों में से वे ही सर्वाधिक प्रसिद्ध हुए, यह गलत है। उनकी सर्वोत्कृष्ट रचनाएँ रास पंचाध्यायी और भंवर गीत हैं, यह सही है। राज रसमंजरी नायक नायिका भेद से संबंधित रचना है, यह भी सही है। उत्तर कौन सा हुआ? दिए गए कथन में अष्टछाप के कवियों में वे ही सर्वाधिक प्रसिद्ध हुए, सही नहीं है। नंददास ब्रजभाषा के कवि थे, वे वल्लभ संप्रदाय के अष्टछाप कवियों में से एक प्रमुख कवि थे तथा गोस्वामी विट्ठलनाथ के शिष्य थे। नंददास की रचनाएँ रास पंचाध्यायी, ध्यान मंजरी, इसमें थोड़ा सा ब्लर हो गया है। अगले बात प्रश्न पर आते हैं। किस आचार्य के दार्शनिक सिद्धांत को भेदाभेदवाद के नाम से भी जाना जाता है? आपको पता ही होगा, निम्बार्काचार्य ने द्वैताद्वैतवाद दिया है, उसी को भेदाभेद नाम से भी जाना जाता है। निम्बार्क संप्रदाय वैरागियों के चार संप्रदायों में अत्यंत प्राचीन संप्रदाय है। इस संप्रदाय को हंस संप्रदाय, कुमार संप्रदाय और सनकादि संप्रदाय भी कहा जाता है। इस संप्रदाय का सिद्धांत द्वैताद्वैतवाद कहलाता है। इसे ही भेदाभेदवाद भी कहा जाता है। मथुरा में स्थित ध्रुव टीले पर निम्बार्क संप्रदाय का प्राचीन मंदिर बनाया जा गया है। निम्नलिखित आचार्य और उनके दार्शनिक सिद्धांत भी पढ़ लेते हैं। रामानुजाचार्य ने विशिष्टाद्वैतवाद दिया, मध्वाचार्य ने द्वैतवाद दिया है, विष्णु स्वामी ने शुद्धाद्वैतवाद दिया है। अगला प्रश्न है, वल्लभाचार्य के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? वल्लभाचार्य के विषय में इनका दार्शनिक सिद्धांत शुद्धाद्वैतवाद कहा जाता है। वल्लभाचार्य और विष्णु स्वामी दोनों ने शुद्धाद्वैतवाद की व्याख्या की है। इनके मत को पुष्टि मार्ग भी कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है। इन्होंने अणुभाष्य, सुबोधिनी टीका आदि ग्रंथों की रचना की है, यह भी सही है। मूलतः इनका संबंध रामानुजाचार्य के श्री संप्रदाय से स्थिर किया जाता है। तो यह उत्तर हुआ श्री डी, क्योंकि यह गलत है। मूलतः इनका संबंध रामानुजाचार्य के श्री संप्रदाय से स्थिर किया जाता है, गलत है। श्री वल्लभाचार्य की भक्तिकालीन सगुण भक्त धारा की कृष्ण भक्ति शाखा के आधार स्तंभ एवं पुष्टि मार्ग के प्रणेता थे। इन्हें वैश्वानर वैश्वानरावतार, अग्नि का अवतार कहा जाता है। किसको कहा जाता है? वल्लभाचार्य को कहा जाता है। इनके द्वारा स्थापित मत को वर्तमान में वल्लभ संप्रदाय या पुष्टि मार्ग संप्रदाय के नाम से जाना जाता है और मूल रूप से विष्णु स्वामी के रुद्र संप्रदाय में स्थिर किया जाता है। वल्लभाचार्य के प्रमुख दार्शनिक ग्रंथ कौन कौन से हैं? अणुभाष्य, तत्वदीप निबंध, पंचश्लोकी, पुरुषोत्तम सहस्रनाम, पत्रावलंबन, मधुराष्टकम, पूर्व मीमांसा भाष्य और सुबोधनी टीका। फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। अणुभाष्य, तत्वदीप निबंध, पंचश्लोकी, पुरुषोत्तम सहस्रनाम, पत्रावलंबन, मधुराष्टक, पूर्व मीमांसा भाष्य, सुबोधनी टीका भागवत पर आधारित है। अगला प्रश्न है, कौन सा विवरण सही नहीं है? चौरासी वैष्णवन की वार्ता में वल्लभाचार्य के शिष्यों की कथाएँ संकलित हैं, यह सही है। दो सौ बावन वैष्णव वार्ताओं में विट्ठलनाथ के शिष्यों की कथाएँ हैं, यह भी सही है। उक्त दोनों वार्ताएँ गोस्वामी विट्ठलनाथ द्वारा लिखी गई हैं, यह भी सही है। क्षमा कीजिए, यह सही नहीं है। गोकुलनाथ रचित दो वार्ता ग्रंथ प्राप्त होते हैं, पहला चौरासी वैष्णवन की वार्ता और दो सौ बावन वैष्णवों की वार्ता। यह विट्ठलनाथ ने नहीं लिखा है, गोकुलनाथ ने लिखा है। जबकि चौरासी वैष्णव वार्ता में वल्लभाचार्य के शिष्यों की कथाएँ हैं, जबकि दो सौ बावन वैष्णवों की वार्ता में विट्ठलनाथ के शिष्यों की कथाएँ हैं। इन वार्ताओं को प्राचीन ब्रजभाषा गद्य का रूप मिलता है, प्राचीन ब्रजभाषा गद्य का रूप मिलता है इनमें। अगला प्रश्न है, भक्तिकालीन कृष्ण काव्य धारा के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? इसकी एक सामान्य प्रकृति यह है कि यह अधिकतर प्रबंध रूप में रचा गया है, यह गलत है। पुष्टि मार्गीय कृष्ण काव्य में गोपाल कृष्ण की बाल लीला को विशेष महत्व दिया गया है, यह सही है। कृष्ण काव्य का सर्वाधिक प्रिय विषय राधा कृष्ण की प्रेम लीला है, बिल्कुल सही है। अधिकांश कृष्ण काव्य गीति पदों में रचा गया है, यह भी सही है। तो उत्तर क्या हुआ? ए आंसर हुआ, इसकी एक सामान्य प्रकृति यह है कि अधिकतर प्रबंध रूप में रचा गया है, गलत है। कृष्ण भक्ति काव्य की प्रमुख विशेषताएँ हैं अवतारवाद की भावना, राधा कृष्ण की लीलाओं का वर्णन, वात्सल्य एवं श्रृंगार रस का वर्णन, प्रकृति चित्रण, संगीतात्मकता और ब्रजभाषा की प्रमुखता। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कवि ज्ञान मार्गी विचारधारा से संबद्ध नहीं माना जाता है? इनमें से कौन सा कवि ज्ञान मार्गी विचारधारा से संबद्ध नहीं माना जाता है? जम्बुनाथ माने जाते हैं, मलूकदास माने जाते हैं, सुंदरदास भी माने जाते हैं, लेकिन ध्रुवदास नहीं माने जाते। ध्रुवदास राधा वल्लभ संप्रदाय के भक्त कवियों में प्रमुख हैं, जबकि जम्बुनाथ, मलूकदास और सुंदरदास ज्ञान मार्गी शाखा के प्रमुख कवि हैं। मलूकदास बारह कड़ी, रत्न खान ज्ञानबोध, सुंदरदास की रचना है ज्ञान समुद्र और सुंदर विलास। जम्बुनाथ की है विष्णु संप्रदाय के प्रवर्तक के रूप में इनकी पहचान है।
मलुकदास की रचनी, रचना है बारह खड़ी, रत्नगान और ज्ञानबोध। अगला प्रश्न है, राधा वल्लभ नामक वैष्णव भक्ति संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। कौन है राधा वल्लभ नामक वैष्णव भक्ति संप्रदाय के प्रवर्तक? हमें पता है, हित हरिवंश हैं। इसके अलावा वल्लभाचार्य जो हैं, वल्लभ संप्रदाय के प्रवर्तक हैं, राधा वल्लभ संप्रदाय के हित हरिवंश हैं, सखी संप्रदाय के स्वामी हरिदास हैं, गौड़ी संप्रदाय के चैतन्य महाप्रभु हैं। अगला प्रश्न है, यहाँ पर थोड़ा सा और डिटेल दिया गया है, उसको भी पढ़ लिया जाए। वल्लभाचार्य ने शुद्धाद्वैतवाद की स्थापना की। राधा वल्लभ संप्रदाय में राधा प्रमुख हैं, बिल्कुल सही है। और वल्लभाचार्य ने शुद्धाद्वैतवाद की स्थापना की है। स्वामी हरिदास तानसेन के गुरु थे। गौड़ी संप्रदाय की आस्था द्वैताद्वैतवाद के प्रति है। पुष्टि मार्ग को जहाज़ जात है, जो सो जाको कछु लेना होय सो लेव। सूरदास की मृत्यु को सन्निकट जानकर ये शोकार्थ वचन किसके हैं? यह विट्ठलनाथ ने कहा था सूरदास के सम्मान में जब वो मृत्युशैया पर थे। पुष्टि मार्ग को जहाज़ जात है, सो जाको कछु लेना हो सो लेव। सूरदास की मृत्यु को सन्निकट जानकर ये शोकार्थ वचन विट्ठलनाथ के हैं। कुंभन दास अष्टछाप भक्त कवियों में सबसे ज्येष्ठ तथा नंददास अष्टछाप कवियों में सबसे कनिष्ठ थे। गोस्वामी विट्ठलनाथ पुष्टि मार्ग के संस्थापक श्री वल्लभाचार्य के पुत्र थे। इन्होंने कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास चारों वल्लभाचार्य के शिष्य तथा गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, चतुर्भुज दास, नंददास को लेकर अष्टछाप भक्त कवियों की मंडली की स्थापना की। अगला प्रश्न है, सूरसागर की किसी सूरसागर किसी चली आती हुई गीत काव्य परंपरा का भले ही वह मौखिक हो, विकास प्रतीत होता है। उक्त स्थापना किसकी है? यह रामचंद्र शुक्ल जी की स्थापना है। सूरसागर के संदर्भ में उपर्युक्त स्थापना रामचंद्र शुक्ल ने लिखी है। क्या लिखी है? सूरसागर किसी चली आती हुई गीत पर काव्य परंपरा का भले ही वह मौखिक हो, विकास प्रतीक होता है। गोस्वामी तुलसीदास का सर्वश्रेष्ठ स्थान राम भक्ति शाखा में है। जिस प्रकार रामचंद्र शुक्ल के अनुसार रामचरित गान करने वाले भक्त कवियों में गोस्वामी तुलसीदास सर्वश्रेष्ठ स्थान है, उसी प्रकार कृष्ण चरित गान करने वाले भक्त कवियों में वात्सल्य सम्राट सूरदास जी का है। निम्न में से किस रचनाकार का असली नाम सैयद इब्राहिम है? रसखान का नाम सैयद इब्राहिम था। इनकी रचना प्रेम वाटिका में इनका दिल्ली छोड़कर गोवर्धन जाने का दृश्य मिलता है। रसखान विट्ठलनाथ के कृपा पात्र शिष्य थे। भारतेंदु ने इनके समर्पण लिखा है, समर्पण पर लिखा है, इन मुसलमानन हरिजनन पर कोटिन हिंदू वारिये। आचार्य शुक्ल ने लिखा है, और कृष्ण भक्तों के समान इन्होंने गीति काव्य का आश्रय न लेकर कवित्व सवैयों में अपने सच्चे प्रेम की व्यंजना की है।
रचनाएँ, इनकी रचनाएँ भी देख लीजिए। दान लीला, रसखान शतक, सुजान रसखान, अष्टयाम, प्रेम वाटिका। अगला प्रश्न मलूकदास की रचनाएँ हैं ज्ञानबोध, रामावतार लीला और ध्रुवचरित। रहीम की प्रमुख रचनाएँ हैं बरबई नायिका भेद, रास पंचाध्यायी, खेट कौतुकम, मदनाष्टक। सूरदास की प्रमुख रचनाएँ सूर सरावली, साहित्य लहरी और सूरसागर इत्यादि हैं। अगला प्रश्न है, भक्तिकालीन रस सिद्धांत विषयक ग्रंथ है। भक्तिकालीन रस रस सिद्धांत के विषयक ग्रंथ कौन सा है? यह प्रश्न गलत हुआ है क्योंकि इसमें कोई भी रचना रस से संबंधित नहीं है, रस सिद्धांत के विषयक ग्रंथ कोई सा भी नहीं है। इसके लेखक रसमंजरी के नायिका भेद से संबंधित ग्रंथ है, जिसके नायक, जिसके लेखक नंददास हैं। रस प्रबोध रसलीन की रचना है, सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में इसकी रचना की गई थी। रस रहस्य कुलपति मिश्र की रचना है। रसरंग ग्वाल कवि की रचना है, जो रीतिकालीन कवि हैं। नंददास की प्रमुख रचनाएँ हैं रसमंजरी, अनेकार्थ मंजरी, भागवत दसम स्कंद, श्याम सगाई, गोवर्धन लीला, सुदामा चरित, विरह मंजरी, रूप मंजरी, रास पंचाध्यायी, भंवर गीत, सिद्धांत पंचाध्यायी इत्यादि। नंददास जी के बारे में बहुत एक कथन प्रचलित है, और कवि गढ़िया नंददास बढ़िया। आयोग ने इसका उत्तर एफ माना है, अर्थात फॉल्स माना गया है। अगला प्रश्न है, भक्तिकाल के किस कवि ने बरबई नायिका भेद लिखा है? यह हमें पता है कि ये रहीम दास जी ने लिखा है। रहीम दास जी ने बरबई नायिका भेद अवधी भाषा में रचित ग्रंथ लिखा है। इसको रीति निरूपक ग्रंथ की श्रेणी में रखा जाता है। यह नायिका भेद का सर्वोत्तम ग्रंथ है। रहीम के बारे में तुलसीदास ने लिखा था। तुलसीदास ने कहा है, सुरतीय नरतीय नागतीय सब चाहती असी होए। इसके उत्तर में रहीम दास कहते हैं कि गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी शोषित होए। रसखान की दो प्रसिद्ध रचनाएँ हैं, रसखान की प्रेम वाटिका और सुजान रसखान प्रसिद्ध रचनाएँ हैं। नंददास की प्रमुख रचनाएँ हैं रास पंचाध्यायी, रसमंजरी, अनेकार्थ मंजरी, श्याम सगाई। रास पंचाध्यायी, रसमंजरी, अनेकार्थ मंजरी, श्याम सगाई नंददास की प्रमुख रचनाएँ हैं। नंददास अष्टछाप के कवियों में से एक तथा विट्ठलनाथ के शिष्य थे। कृष्णनाथ की कृष्णदास की रचनाएँ जो हैं राग रत्नाकर, जुगल मानचरित और राग कल्पद्रुम हैं। मीराबाई की उपासना है।
मीराबाई की उपासना कौन सी प्रकार की है? सब उनकी माधुर्य भाव की उपासना है। कृष्ण के प्रति अनन्य प्रेम के कारण ही मीरा की भक्ति माधुर्य भाव उपासना कहलाई। तुलसीदास की भक्ति दास्य भाव की भक्ति थी। सख्य तथा वात्सल भाव की उपासना सूरदास जी ने की है। नरसी जी का मायरा किसकी रचना है? मीराबाई की रचना है। नरसी जी का मायरा मीराबाई की प्रसिद्ध रचना है। मीराबाई भक्ति काल की प्रसिद्ध कवयित्री हैं, जिनका नाम, जिनका जन्म 1516 ईस्वी अर्थात सोलहवीं शताब्दी में हुआ। यह कृष्ण भक्त कवयित्री हैं। इनकी प्रसिद्ध रचनाएँ नरसी जी का मायरा, गोविंद, गीत गोविंद का टीका, राग सोरठा इत्यादि हैं। रहीम जो हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इन्हें भक्तिकाल के राम काव्य धारा के फुटकल कवियों में रखा है। इनकी प्रमुख रचना रहीम सतसई, श्रृंगार सोरठा, रास पंचाध्यायी, बरवै नायिका भेद इत्यादि हैं। रसखान की जो कृष्ण काव्य धारा के कवि हैं, ये सवैये के लिए प्रसिद्ध हैं। इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं प्रेम वाटिका, दान लीला, अष्टयाम सुजान रसखान। प्रेम वाटिका, दान लीला, अष्टयाम सुजान रसखान रसखान की रचनाएँ। मदनाष्टक इनमें से किसकी किसकी रचना है? मदनाष्टक इनमें से किसकी रचना है? यह रहीम दास की रचना है। मदनाष्टक संस्कृत और हिंदी खड़ी बोली की मिश्रित शैली में रचित कृति है। इसका वर्ण विषय भगवान श्री कृष्ण की रासलीला है। इस कृति में मालिनी छंद का प्रयोग किया गया है। कवि गंग का वास्तविक नाम गंगा प्रसाद था। ये अकबर के दरबारी कवि थे। गंग पच्चीसी, गंग पदावली और गंग रत्नावली इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। मदनाष्टक रहीम दास की रचना है। मदनाष्टक संस्कृत और हिंदी खड़ी बोली की मिश्रित शैली में रचित कृति है। इसका वर्ण विषय भगवान श्री कृष्ण की रासलीला है। इस कृति में मालिनी छंद का प्रयोग किया गया है। बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है कि मदनाष्टक में कौन सा छंद प्रयोग किया गया है, यह मालिनी छंद है। कवि गंग का वास्तविक नाम गंगा प्रसाद था। ये अकबर के दरबार के कवि थे। गंग पच्चीसी, गंग पदावली और गंग रत्नावली इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। रहीमदास की अन्य रचनाएँ हैं दोहावली या सतसई, बरवै नायिका भेद, नगर शोभा, मदनाष्टक, खेत कोटकम, श्रृंगार सोरठा, रास पंचाध्यायी इत्यादि। नंददास की रचनाएँ हैं अनेकार्थ मंजरी, मान मंजरी, सुदामा चरित, रस मंजरी, रूप मंजरी, विरह मंजरी, प्रेम बारह खड़ी, श्याम सगाई, रुक्मणी मंगल, भंवर गीत, रास पंचाध्यायी, सिद्धांत पंचाध्यायी, दशम स्कंद भाषा। ध्रुवदास की रचनाएँ हैं जीव दशा लीला, मान मन श्रृंगार लीला, रस विहार लीला इत्यादि। ब्रह्म संप्रदाय के संस्थापक कौन हैं? ब्रह्म संप्रदाय के जो संस्थापक हैं मध्वाचार्य हैं। इन्होंने शुद्धाद्वैतवाद की स्थापना की थी। इनका ये महाराज जो हैं, मध्वाचार्य जी हैं, बारहवीं शताब्दी के महान संत थे। इनका जन्म दक्षिण भारत के तुलुव देश के बेलीग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम भी, नाम श्री नारायण जी भट्ट तथा माता का नाम वेदवती था। इन्होंने अपने, इनके सिद्धांत को द्वैतवाद के नाम से प्रख्यात हुआ है। इन्होंने द्वैतवाद के नाम से अपना सिद्धांत दिया था। अगला प्रश्न है, गोस्वामी विट्ठलनाथ द्वारा अष्टछाप की स्थापना का वर्ष कब कौन सा है? पंद्रह सौ पैंसठ। जी हाँ, पंद्रह सौ पैंसठ है। गोस्वामी विट्ठलनाथ द्वारा अष्टछाप की स्थापना का वर्ष पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी है। अष्टछाप महाप्रभु श्री वल्लभाचार्य और उनके पुत्र श्री विट्ठलनाथ जी द्वारा संस्थापित भक्तिकालीन आठ कृष्ण भक्त कवियों का समूह था, जिन्होंने अपने विभिन्न पद तथा कीर्तनों के द्वारा भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का गुणगान किया है। अष्टछाप के प्रमुख कवि सूरदास, कुंभनदास, परमानंद दास, कृष्णदास वल्लभाचार्य के शिष्य थे तथा शेष चार कवि छीत स्वामी, गोविंद स्वामी, चतुर्भुज दास, नंददास विट्ठलनाथ के शिष्य थे। अगला प्रश्न है, सूरदास का प्रेम पक्ष लोक से न्यारा है, यह कथन किस विद्वान का है? यह कथन रामचंद्र शुक्ल जी का है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने यह कथन कहा है कि सूरदास का प्रेम पक्ष लोक से न्यारा है। रामचंद्र शुक्ल जी ने भ्रमर गीत सार की भूमिका में यह लिखा है। सूरदास ने प्रेम के लगभग सभी पक्षों, संयोग, वियोग, वात्सल्य को अपनी रचनाओं में सर्वोत्कृष्टता प्रदान की है। भ्रमर गीत भाग श्रीमद् भागवत के दसम स्कंद के सैंतालीसवें अध्याय में वर्णित केवल दस श्लोकों से लिया गया है। यह बहुत महत्वपूर्ण है, आता है ये भ्रमर गीत श्रीमद् भागवत के दसम स्कंद के सैंतालीसवें अध्याय में वर्णित केवल दस श्लोकों से लिया गया है। सूरसागर के कुल 700 पदों में भ्रमर गीतों को प्रस्तुत किया गया है। भ्रमर गीत को प्रायः उपालंभ काव्य कहा गया है। आचार्य शुक्ल ने ध्वनि काव्य कहा है। किसको कहा है? भ्रमर गीत को। सूरदास के भ्रमर गीत की यह परंपरा आगे भी चलती रही, जैसे नंददास ने भंवर गीत लिखा है, सत्यनारायण कविरत्न ने भ्रमरदूत लिखा है और जगन्नाथ जगन्नाथ दास रत्नाकर ने उद्धव शतक लिखा है। अगला प्रश्न है, पौन मया करी घूंघट टारे, दया करी दामिनी दीप दिखावे, काव्य पंक्ति किस कवि की है? यह पंक्ति नेही नागरीदास जी की पंक्ति है। नेही नागरीदास हिंदी साहित्य के जाज्वल्यमान नक्षत्र हैं। नागरीदास जी का जन्म संवत 1590 के आसपास माना जाता है। इनकी गणना राधा वल्लभ संप्रदाय के प्रमुख भक्त कवियों में की जाती है। निम्नलिखित में से कौन सी नंददास की कृति नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी नंददास की कृति नहीं है?
रूप मंजरी है, विरह मंजरी है, मान मंजरी है, कवि प्रिया नहीं है। कवि प्रिया केशवदास जी की रचना है। रूप मंजरी, विरह मंजरी, मान मंजरी नंददास की रचना है। इस कवि प्रिया केशवदास की रचना है। इसका समय सोलह सौ एक ईस्वी है। केशवदास की अन्य रचनाएँ रसिक प्रिया, रामचंद्रिका और विज्ञान गीता इत्यादि हैं। अगला प्रश्न है, अखियाँ हरिदर्शन को की भूखी, बारक वह मुख फेर दिखायो, दुही पै पीवत पथुकी, अखियाँ हरिदर्शन की भूखी। पथुकी का अर्थ क्या होता है? इसमें पत्ते का दोना होता है। यूजीसी net में यह प्रश्न पूछा गया था। बारक वह मुख फेर दिखायो, दुही पै पीवत पथुकी, पिवत पतुखी। पतुकी का अर्थ है पत्ते का दोना, जो सूरदास जी के पद से लिया गया है। सूरदास जी की रचनाएँ हैं सूरसागर, सूरसरावली और साहित्य लहरी। अगला प्रश्न है, मारा री गिरधर गोपाल दूसरा कुया, दध मथ घृत काढ़ लया डार दया छुया। उक्त पंक्तियों में छुया का अर्थ क्या है? छुया का अर्थ है मट्ठा। उक्त पंक्ति में प्रयुक्त छुया का अर्थ मट्ठा है। और प्रयुक्त पंक्ति भक्तिकाल की संप्रदाय निरपेक्ष कवयित्री मीराबाई की है। इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं राग गोविंद, राग सोरठा, गीत गोविंद, नरसी जी का मायरा। मीराबाई की अन्य महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं, बसो मेरे नैनन में नंदलाल, हरि तुम हरो जन की पीर, घायल की गति घायल जाने न और न जाने कोई, जाके सुर मोर मुकुट मेरो पति सोई। हरि तुम हरि हरो जन की पीर, बसो मेरे नैनन में नंदलाल। ये चारों पंक्तियाँ याद रखिएगा और ये ज़्यादा याद रखिएगा, महारारी गिरधर गोपाल दूसरा कुया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से चतुर्भुज दास के संबंध में सही है। कुंभन दास के पुत्र थे, सही है। इनकी भाषा तत्सम प्रधान थी, गलत है। इनके दो ग्रंथ मिलते हैं, गलत है। हितजू को मंगल इनकी काव्यकृति है, यह सही है। सही कथन पहला और चौथा है, अर्थात उत्तर सी हुआ। हितजू का मंगल इनकी काव्यकृति है। कुंभन दास के पुत्र थे। चतुर्भुज दास का समय 1530 ईस्वी से पंद्रह सौ पचासी ईस्वी है। इनके गुरु गोसाई विट्ठलनाथ थे। इनका जन्म जमुनावती उत्तर प्रदेश में हुआ। ये अष्टछाप के कवि थे। अष्टछाप के कवियों में कुंभन दास सबसे बड़े तथा नंददास सबसे छोटे थे। अगला प्रश्न है, सूची एक और सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक और सूची दो से सुमेलित करना है।
प्रकृति जाके जोई अंग परी, स्वान पूछ कोटिक जो लागे, सुधि न काहू करी। यह सी ए का पहला है, एक दो तीन चार ही उत्तर आएगा। प्रकृति जाके जोई अंग परी, स्वान पूछ कोटिक जो लागे, सु, सुधि न काहू करी, सूरदास ने लिखा है। बहुविध चित्र बनाए के हरि रच्यो क्रीड़ा रास, जई न इच्छा झूलवे की ऐसी बुद्धि के ही पास, कबीरदास ने कही है। तारो रूप देखिया अटकी, कुल कुटुंब सजन सकल बार बार हटकी, मीराबाई ने कहा है। क्योंकि इनकी भाषा राजस्थानी अलग ही दिख रही है, तो इससे भी आप अपना बुद्धि चलाकर उत्तर लगा सकते हैं। गुरु नित मोहि प्रबोध दुखित देखी आचरण मम, मोहि उपजई अति क्रोध दम्भी नीति के भावई। यह तुलसीदास ने कहा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प अष्टछाप के कवियों से संबंधित सही विकल्प है? निर्गुण ब्रह्म के उपासक थे, नहीं है। कृष्ण भक्त थे, यह सही है। सूफी कवि थे, नहीं है। राम भक्त थे, नहीं है। अर्थात उत्तर हुआ बी, कृष्ण भक्त थे। अष्टछाप की स्थापना वर्ष पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी के वल्लभाचार्य के पुत्र गोस्वामी विठ्ठलनाथ ने चार अपने तथा चार वल्लभाचार्य जी के शिष्यों को मिलाकर की है। कुंभन दास प्रथम अष्टछापी कवि थे। कुंभन दास ने लिखा है, संतन को कहाँ सीखरी सो काम, आवत जात पनैया टूटी बिसर गयो हरिनाम। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन रहीम जी के बारे में असत्य है? निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? वह योद्धा और राजनीतिज्ञ थे, यह सही है। वे अनपढ़ थे, यह गलत है। वह कला मर्मज्ञ थे, बिल्कुल सही है। और वह विद्या व्यसनी थे, यह भी सही है। उत्तर हुआ बी, वे अनपढ़ नहीं थे, अच्छे खासे पढ़े लिखे विद्वान थे। रहीम दास का मूल नाम अब्दुल रहीम खान खाना था। रहीम दास विद्वान व्यक्ति थे। रहीम दास बहुमुखी प्रथा प्रतिभा के धनी भी थे। उन्होंने अवधी और ब्रजभाषा दोनों में कविता लिखी है। इनका बरवई नायिका भेद अवधी भाषा में लिखा नायिका भेद का ग्रंथ है। दोहावली, नगर शोभा, श्रृंगार सोरठा तथा मदनाष्टक इनके महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। अगला प्रश्न है, किस रस की अभिव्यक्ति में सूरदास संसार के सर्वश्रेष्ठ कवियों में गिने जाते हैं? सभी को पता है, वात्सल्य रस के सम्राट कहे जाते हैं। वात्सल्य रस की अभिव्यक्ति में सूरदास संसार के सर्वश्रेष्ठ कवियों में गिने जाते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है, वात्सल्य और श्रृंगार रस, श्रृंगार के क्षेत्र का जितना अधिक उद्घाटन सूर ने बंद आंखों से किया, उतना किसी और कवि ने नहीं। इन क्षेत्रों का कोना कोना वे झांक आए हैं। यह वाक्य बहुत महत्वपूर्ण है, इसको याद कर लीजिएगा और आपको याद होगा ही। सूरदास वल्लभाचार्य के शिष्य थे।
और अष्टछाप में शामिल कवि भी थे। अगला प्रश्न है, भ्रमर गीत नाम से सूर के काव्य को किसने संपादित किया है? रामचंद्र शुक्ल जी ने भ्रमर गीत के नाम से इनके काव्य को संपादित किया है। और शुक्ल जी आलोच, जो अन्य आलोचनात्मक कृतियाँ हैं वो भी हम पढ़ लेते हैं कौन कौन सी हैं। गोस्वामी तुलसीदास 1923 में लिखी है, जायसी ग्रंथी ग्रंथावली 1924 में, भ्रमर गीत सार 1925 में सूरदास जी का है, रस मीमांसा उन्नीस सौ उनचास में। रस मीमांसा आचार्य शुक्ल की सैद्धांतिक आलोचना है। आचार्य शुक्ल ने आलोचना के क्षेत्र में विरुद्धों का सामंजस्य सिद्धांत का प्रवर्तन किया है। प्रेम वाटिका के रचनाकार कौन हैं? ये पंक्ति फिर से याद करिएगा। आचार्य शुक्ल ने आलोचना के क्षेत्र में विरुद्धों का सामंजस्य सिद्धांत का प्रवर्तन किया है। विरुद्धों का सामंजस्य। प्रेम वाटिका के रचनाकार कौन है? रसखान है। ये वल्लभ संप्रदाय में दीक्षित थे। रसखान कृष्ण भक्त कवि थे और इन्होंने कृष्ण के सगुण और निर्गुण दोनों रूपों का वर्णन पूरे मनोयोग से किया है। गंगावतरण, हिंडोला, जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचनाएँ हैं। गंगावतर गंगावतरण और हिंडोला तथा कीर्ति लता कीर्ति पताका विद्यापति की अवहट्ट भाषा में लिखी रचनाएँ हैं। अगला प्रश्न है, मीराबाई को किसकी शिष्या कहा जाता है? मीराबाई को रैदास की शिष्या कहा जाता है। इनका समय सोलहवीं शताब्दी है। मीराबाई का जन्म राजस्थान में हुआ था। यह बचपन से ही कृष्ण भक्त थी। इनकी भक्ति माधुर्य भाव की थी। इनकी महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं नरसिंह जी का मायरा, गीत गोविंद टीका, राग गोविंद और राग सोरठ के पद। अगला प्रश्न है, महावाणी किस संप्रदाय की रचना है? महावाणी निर्बा निम्बार्क संप्रदाय की रचना है। महावाणी के रचनाकार हरिव्यास देव हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। महावाणी किस संप्रदाय से संबंधित है? तो निम्बार्क संप्रदाय संप्रदाय से। और महावाणी के रचनाकार जो हैं हरिव्यास देव हैं, जो कि निम्बार्क संप्रदाय के प्रमुख कवि हैं। हरिव्यास देव के गुरु का नाम श्री भट्ट था। श्री भट्ट को निम्बार्क संप्रदाय में हितु सखी का अवतार माना जाता है। श्री भट्ट को निम्बार्क संप्रदाय में हितु सखी का अवतार माना जाता है। परशुराम देव के गुरु का नाम हरिव्यास देव था। परशुराम देव ने निम्बार्क संप्रदाय की गद्दी को राजस्थान के सलेमाबाद में स्थापित किया। निम्बार्क संप्रदाय के संस्थापक निम्बार्काचार्य हैं। विष्णु के स्थान पर कृष्ण के सगुण रूप का सर्वप्रथम प्रतिपादन निम्बार्क निम्बार्काचार्य ने किया है। अष्टछाप की स्थापना पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में गोस्वामी विट्ठलनाथ ने की। गौड़ी संप्रदाय के प्रवर्तक कृष्ण चैतन्य महाप्रभु हैं। राधा वल्लभ संप्रदाय की स्थापना पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में आचार्य हित हरिवंश में ने वृंदावन में की।
ज्योतिष ग्रंथ खेट कौतुकम की रचयिता कौन है? ज्योतिष ग्रंथ खेट कौतुकम जो है रहीम दास ने लिखी है। यह एक ज्योतिष ग्रंथ है और रहीम दास जी का पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना था। इनकी प्रमुख रचनाओं की खोज सर्वप्रथम भरतपुर के माया शंकर याज्ञिक ने की है। राम रहीम दास ने संस्कृत, फारसी और हिंदी मिश्रित भाषा में खेट कौतुकम जातकम नामक एक ज्योतिष ग्रंथ की रचना की है। रहीम दास जी की प्रमुख रचनाएँ हैं जो दोहावली, नगर शोभा, श्रृंगार सोरठा, मदनाष्टक, बरवै नायिका भेद। बरवै नायिका भेद अवधी भाषा में लिखा प्रथम रीति निरूपक ग्रंथ है। इसकी रचना संस्कृत के भानुदत्त की रसमंजरी के आधार पर हुई है। अवधी भाषा में पहला रीति निरूपक ग्रंथ है बरवै नायिका भेद। पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक कौन थे? वल्लभाचार्य थे। पुष्टि मार्गी भक्ति में पुष्टि भगवत अनुग्रह या कृपा को कहा जाता है। शुद्धाद्वैतवाद के प्रतिपादक भी वल्लभाचार्य थे। रामावत संप्रदाय के संस्थापक रामावत संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? रामानंद थे। स्मार्त संप्रदाय के और अद्वैत के संस्थापक शंकराचार्य थे और विशिष्टाद्वैतवाद के रामानुजाचार्य थे। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी नरोत्तम दास की विख्यात कृति है? नरोत्तम दास की विख्यात कृति सुदामा चरित है। नंददास ने भी लिखा है सुदामा चरित। सुदामा चरित नरोत्तम दास की विख्यात कृति है। नरोत्तम दास का जन्म सीतापुर ज़िले की बाड़ी नामक कस्बे में हुआ था। नरोत्तम दास की प्रमुख काव्य कृतियाँ सुदामा चरित, खंड काव्य, ध्रुवचरित, विचारमाला। नरोत्तम दास की प्रमुख भाषा ब्रजभाषा है। अगला प्रश्न है, मीराबाई के पदों में किस भाषा का प्रयोग हुआ है? राजस्थानी मिश्रित ब्रज का इनकी भाषा में प्रयोग हुआ है। इनका जन्म 1516 ईस्वी में हुआ था। इन्होंने कृष्ण की उपासना प्रीतम या पति के रूप में की है। मीराबाई की भाषा राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा है। मीराबाई की प्रमुख रचनाएँ हैं गीत गोविंद का टीका, नरसी जी का मायरा, राग सोरठा, राग गोविंद, रुक्मणी मंगल इत्यादि। मीराबाई की भक्ति माधुर्य भाव की थी। अगला प्रश्न है, खीरा सिर से काटिए मलियत नमक लगाए, उक्त उक्ति का किसकी है? खीरा सर से काटिए मलियत नमक लगाए, रहीम की उक्ति है। इनका मूल नाम अब्दुल रहीम खान खाना है। रहीम दास ने बरवै नायिका भेद नामक ग्रंथ लिखा है, जो जिसकी भाषा अवधी है और यह प्रथम रीति निरूपक ग्रंथ था। दोहावली, नगर शोभा, श्रृंगार सोरठा, मदनाष्टक, खेट कौतुकम इनके प्रमुख ग्रंथ हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन राधा वल्लभ संप्रदाय का प्रवर्तक है? राधा वल्लभ संप्रदाय का प्रवर्तक कौन है? हित हरिवंश है।
हित हरिवंश ने राधा वल्लभ संप्रदाय का प्रवर्तन किया है। इन्होंने राधा जी को गुरु रूप में स्वीकार किया है। वल्लभ संप्रदाय जो है वल्लभाचार्य ने लिखा किया है इसका प्रवर्तन। इसमें पुष्टि मार्ग का प्रवर्तन, इन्हें पुष्टि मार्ग का प्रवर्तक तथा शुद्धाद्वैतवाद सिद्धांत का प्रतिपादक कहा जाता है। निम्बार्क संप्रदाय निम्बार्काचार्य ने लिखी है। हरिदास सखी या टटी संप्रदाय स्वामी हरिदास ने इसकी स्थापना की। गौड़ी चैतन्य महाप्रभु ने स्थापना की है। सखी संप्रदाय को क्या कहा जाता है? सखी संप्रदाय को हरिदास संप्रदाय भी कहा जाता है। इसके अलावा और क्या कहा जाता है? सखी संप्रदाय, हरिदासी या टट्टी संप्रदाय भी कहा जाता है। इसके संस्थापक स्वामी हरिदास जी हैं। राधा वल्लभ संप्रदाय के संस्थापक हित हरिवंश हैं। गौड़ी संप्रदाय के प्रवर्तक चैतन्य महाप्रभु हैं। चैतन्य मत का दार्शनिक सिद्धांत अचिंत्य भेदाभेद कहलाता है। अष्टछाप के संस्थापक विट्ठल नाथ जी हैं। अगला प्रश्न है, वृंदावन में मीराबाई की मुलाकात किस कृष्ण भक्त कवि से हुई थी? यह बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। किससे हुई थी इनकी मुलाकात? कृष्ण भक्त की कवि जीव गोस्वामी था, जो कृष्ण भक्त थे, जीव गोस्वामी थे। इनकी मुलाकात वृंदावन में मीराबाई से हुई। वहाँ से मीरा द्वारका चली गई और वहीं रणछोड़ जी के मंदिर में कृष्ण लीला और आत्मविरह वेदना का निवेदन करती रहीं, करने लगी। मीरा ने कृष्ण को बाल स्नेही कहा है। यह भी बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है। मीरा ने कृष्ण को बाल स्नेही कहा है। मीरा ने प्रसिद्ध अलवार कवयित्री अंडाल की भांति कृष्ण को अपना पति मानकर अपनी भावनाएँ नटनागर के चरणों में अर्पित कर दी। तो मित्रों, यह था हमारा यूथ कॉम्पीटिशन टाइम्स का अगला वीडियो और इससे आगे हम फिर अगले वीडियो में प्रयास करेंगे। जल्दी ही मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।